So welcome all of you to my channel Aspect Vision. तो कैसे हैं आप लोग? तो bihar board के जितने भी स्टूडेंट हैं, चाहे वो क्लास ट्वेल्थ के हों या टेंथ के हो, उनके मन में अभी पूरी तरीके से खलबली मची हुई है कि आखिर उनका एग्जाम होगा कि नहीं होगा। बहुत सारे छात्रों के बीच में व्हाट्सअप हो, Facebook हो, तरह तरह के माध्यम से बहुत तरह के अफवाहें उड़ रही हैं, जिसका एक फ़ोटो मैंने यहाँ पे लगा रखा है। देखिए किस प्रकार इसमें लिखा हुआ है कि कोविड नाइन्टीन के बढ़ते केस को देखते हुए bihar board ने लिया बड़ा फैसला, इस बार बिना परीक्षा के सभी छात्र होंगे पास। मतलब bihar board ने फैसला भी ले लिया और किसी को पता भी नहीं चला। न्यूज हेडलाइन इस तरीके से ये लोग डालते हैं ताकि स्टूडेंट लोग को मतलब विवश कर देते हैं कि वो लोग पढ़े ही नहीं। तो इसीलिए सारा इन्फॉर्मेशन एक्यूरेट इस वीडियो में आपको मिलेगा। तो सबसे पहले अगर आप चैनल पे न्यू हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दे bihar board से रिलेटेड सारा अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। और चलिए अब हम लोग वीडियो में आगे बढ़ते हैं और प्लीज इस वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर करें ताकि उनको एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन पता चले, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले आप लोग जान रहे हैं कि कोविड अभी अपने भयंकर रूप में है। कोविड का न्यू वेरिएंट ओमिक्रॉन बहुत ही तेजी से बढ़ रहा है और बिहार में लगातार डेली न्यू न्यू केसेस आते जा रहे हैं। इस वजह से बिहार सरकार ने लॉकडाउन भी लगा दिया है, इम्पोज कर दिया गया है, सारे स्कूल एंड कॉलेजेस बंद हो गए हैं। सबसे बड़ा बात है कि स्कूल एंड कॉलेजेस भी बंद हो चुका है। तो आप लोग के मन में जाहिर है कि ये क्वेश्चन उठ, उठ रहा होगा कि एग्जाम आखिर होगा कि नहीं होगा, ठीक है। bihar board क्या एग्जाम लेगा या ऐसे ही बिना परीक्षा लिए पास कर दिया जाएगा, ठीक है। तो ये सबसे बड़ा डाउट आप लोग के मन में यहाँ पे अभी उठ रहा है, मैं जान रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए ये सब फेक न्यूज फैल रहा है आप लोग के बीच में, ये और आपके मन में जो है ना कह सकते हो कि सनसनी फैला रहा है, जिसमें कि ये मैंने आज ये देखा, बहुत लोगों ने स्टेटस लगाया था, तो मैंने सोचा इसके ऊपर एक वीडियो बनाना चाहिए। तो देखिए इसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि बढ़ते केस के देखते हुए bihar board ने लिया बड़ा फैसला, इस बार बिना परीक्षा, यहाँ तो लिख दिया, लेकिन देखिए नीचे क्या लिखा हुआ है। देखिए आप सभी के लिए बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की ओर से बहुत बड़ा अपडेट निकल कर आया कि बिहार के मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार ने बोले कि अगर इसी तरह कोविड नाइन्टीन के केसेस बढ़ते रहे तो मैट्रिक के एवं इंटर वार्षिक परीक्षा नहीं ली जाएगी। अभी कुछ निर्णय ही नहीं हुआ है। ये फेक हेडलाइन सिर्फ अटेंशन पाने के लिए, ताकि आप उस न्यूज पे क्लिक करो, ये सब करने के लिए सिर्फ ये फेक न्यूज फैला जा रहा है, ठीक है। अभी कोई निर्णय बोर्ड की तरफ से नहीं आया है। अफवाह पे एकदम ध्यान नहीं दे, अपना पढ़ाई एकदम जारी रखे सुचारू ढंग से, जैसे आप पढ़ रहे हो एकदम डेडिकेशन अपना मजबूत रखिए, ये समझिए कि आपका एग्जाम होगा ही होगा, इस हिसाब से अपना पढ़ाई आप लोग जारी रखें, ठीक है। पढ़ाई में थोड़ा सा भी ढील नहीं दे। अब बात करते हैं कि अब जो चांसेस बन रहे हैं कि आपका एग्जाम होगा कि नहीं होगा, इस चीज़ पर हम लोग बात कर लेते हैं। देखिए यहाँ चांसेस बहुत कॉम्प्लिकेटेड है। सबसे पहला बात, कोविड अपने पीक पे है, इसमें कोई भी डाउट नहीं है कि कोविड अपने एकदम स्पीड से चल रहा है और जिस हिसाब से चल रहा है इस हिसाब से अभी के एग्जाम लेना मुश्किल नज़र आ रहा है, ठीक है। एग्जाम लेना मुश्किल नज़र आ रहा है bihar board की तरफ से, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप लोग को प्रमोट ही कर दिया जाएगा। देखिए अभी जो 6 तारीख के डेट में, यानी कल के डेट में एक गाइडलाइन निकाली है बिहार सरकार के गृह विभाग के द्वारा, जिसमें से इसमें कहा गया है कि सभी विद्यालय महाविद्यालय जितने भी चीज़ें हैं, कॉलेजेज हैं, हॉस्टल्स हैं, सारी चीज़ों को बंद कर दिया जाता है 21 तारीख तक के लिए। लेकिन यहाँ देखिए आप जब गौर इसमें फरमाइएगा तो इसमें साफ साफ लिखा हुआ है केंद्र तथा राज्य के आयोग द्वारा आयोजित नियोजन संबंधित परीक्षाएं तथा विभिन्न विद्यालय बोर्डों द्वारा आयोजित परीक्षाएं संचालित की जा सकेगी। यानी कि अभी तक का जो गाइडलाइन आया है बिहार सरकार का, उसमें कहीं भी ऐसा बात नहीं कहा गया है कि आप लोग को बिना परीक्षा के पास कर दिया जाएगा। इसमें साफ-साफ आदेश में ऐसा कहा गया है कि आपका एग्जाम ली जा सकती है, कोई भी रोक नहीं है एग्जाम लेने पे, ठीक है। अगर चाहे बोर्ड तो आराम से एग्जाम ले सकती है। और देखिए बोर्ड है, टेंथ ट्वेल्थ बोर्ड है, हर बार ऐसा नहीं होता है कि आपको बिना एग्जाम लिए पास कर दिया जाएगा, ठीक है। तो इसलिए चांसेस बहुत कम है इस चीज़ें के कि आपको बिना एग्जाम लिए पास कर दिया जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं कि चांसेस नहीं है, चांसेस हैं, ठीक है। क्योंकि इसी तरीके से अगर कोरोना बढ़ते गया तो ऑब्वियस सी बात है कि उतनी सारी, क्योंकि एग्जाम होगा आपका बोर्ड एग्जाम, तो बहुत लार्ज एक्सटेंट पे पूरे बिहार के बच्चे टेंथ और ट्वेल्थ के जमा होंगे। 1 फरवरी से आपका ट्वेल्थ का एग्जाम है और 17 फरवरी से आपका जो है टेंथ का एग्जाम है। तो इतने लार्ज एक्सटेंट पे अगर आदमी आएंगे तो ऑब्वियस सी बात है कि किसी को भी अगर कोविड रहेंगे तो फैलने का डर रहेगा। तो इन सभी से बचने के लिए हो सकता है सरकार कुछ स्टेप जरूर ले, हो सकता है कुछ डेट आपका एक्सटेंड हो, बट चांसेस यहाँ आपके एग्जाम के होने के ज़्यादा है। तो इस हिसाब से अपना पढ़ाई करते रहे और जैसे ही कोई ऑफिशियल अपडेट आएगा, देखिए कोई अफवाह पे आप लोग ध्यान नहीं दे, जैसे कोई ऑफिशियल अपडेट आएगा सबसे पहले इस चैनल पे आपको अपडेट मिल जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले आप लोग bihar board का सबसे पहले सारा अपडेट पाने के लिए। दूसरी बात, मैं एक चीज़ और आप लोग के साथ साझा करना चाहूँगा कि देखिए आप लोग करते हो कि चलिए ठीक है अभी आपका एग्जाम नहीं लिया जाए, ठीक है, मान लीजिए अभी आपका एग्जाम नहीं लिया जाए, आपको ऐसे ही पास कर दिया जाए। देखिए बात पास और फेल का नहीं है, ठीक है, आपके हाथ में एक डिग्री आ जाएगी, उससे ज़्यादा कुछ हो सकता है नहीं हो सकता है। बात यहाँ नॉलेज की आती है, जो आप टेंथ में पढ़ोगे, जो आप ट्वेल्थ में पढ़ोगे, थ्रू आउट द लाइफ आपका काम आएगा। आप ट्वेल्थ बोर्ड से निकल जाओगे, लेकिन आप आगे अगर, अ, मान लीजिए बायोलॉजी से हो तो आपको नीट देना है, आप अगर मैथ्स से हो तो आपको जेई देना है, आप कॉमर्स से किसी भी फील्ड से हो तो आपको आगे चल के कोई ना कोई कॉम्पिटिशन एग्जाम देना है। तो उस कॉम्पिटिशन को आप कैसे फेस करोगे जब आप कुछ पढ़े ही नहीं रहोगे। इसलिए एग्जाम हो या ना हो, ठीक है, आपको एज ए स्टूडेंट इस बात से फर्क नहीं पड़ना चाहिए, ठीक है। आप इसे आप एडवाइस लो या एक बड़े भाई होने के नाते आप सलाह लो कि आप अपना पढ़ाई एकदम जारी रखो, सुचारू ढंग से जारी रखो।
एकदम नहीं रोको अपना पढ़ाई थोड़ा सा भी, ठीक है, ढील ना दे पढ़ाई में। क्योंकि देखिए अगर मान लीजिए एग्जाम हुआ था तो बहुत बढ़िया बात है, बहुत बढ़िया बात है, लेकिन यहाँ चांसेस बनते हैं कि एग्जाम नहीं भी होने के, ठीक है। क्योंकि देखिए बहुत लोग बोले तो ऑनलाइन एग्जाम, तो बिहार में अभी ऑनलाइन एग्जाम होने का साधन हो, इतना डेवलपमेंट अभी नहीं हुआ है ऑनलाइन क्षेत्र में कि आपका ऑनलाइन एग्जाम हो, ठीक है। बहुत सारे स्टेट्स में ऑनलाइन हो रहे हैं, I think बहुत सारे बोर्ड्स हैं जिसमें ऑनलाइन प्रीवियस ईयर एग्जाम लिया है, बट बिहार के पास अभी उतनी कैपेबिलिटी नहीं है कि वो अभी ऑनलाइन एग्जाम ले सके। तो ऑनलाइन का ख्याल आप लोग दिमाग से उतार दीजिए। दूसरी बात, स्टूडेंट के पास साधन भी नहीं है ना, क्योंकि मोस्टली बच्चे होते हैं विलेज से होते हैं, गांव से होते हैं, कस्बों से होते हैं, तो उनके पास फ़ोन नहीं होता है। बहुत सारे पास इंटरनेट फ़ोन है तो यानी इंटरनेट कनेक्शन सफिशियंट नहीं हो पाता है। तो उस बेसिस पे, क्योंकि ये बोर्ड एग्जाम है, बहुत ही बड़े लेवल पे होता है, तो ये पॉसिबल नहीं है आपका ऑनलाइन कराना। तो ऑनलाइन का एकदम दिमाग से हटा दे। बाकी बात रहा ऑफलाइन एग्जाम का, तो देखिए कोरोना अगर एकदम कंट्रोल में आया तो आपका एग्जाम एकदम यथावत उसी टाइम में होगी, लेकिन नहीं आया तो हो सकता है डेट एक्सटेंड हो, बट यहाँ पे चांसेस कम नजर आ रहे हैं कि आपको बिना एग्जाम के पास कर दिया जाए। हो सकता है मे बी अगर ज़्यादा हो जाए आउटब्रेक तो हो सकता है, बट इसीलिए मैं बार बार आप लोग को बोलता हूँ अपना पढ़ाई एकदम जारी रखें, पढ़ाई को एकदम थोड़ा सा भी ढील नहीं दे, एकदम अपना प्रोग्रेस से जारी रखे, क्योंकि आपका स्किल आपको इन फ्यूचर काम देगा, ठीक है। आपका मार्कशीट काम नहीं देगा कि आपको इतना परसेंटेज है, आपका स्किल काम देगा, आपने जो पढ़ा है वो आपको काम देगा। तो पढ़ाई अपना एकदम जारी रखे फुल स्पीड के साथ और अपना गियर अप करते रहे। कोई भी दिक्कत हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं एकदम रिप्लाई करूंगा आपको। और प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले bihar board से रिलेटेड सारा अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। उम्मीद करता हूँ आपका एक एक डाउट क्लियर हो गया होगा, कोई डाउट आपके मन में नहीं रहा होगा। सो यही था कंक्लूजन कि अपना पढ़ाई एकदम जारी रखे, कोई भी पढ़ाई से मामले में कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करे। आपका एग्जाम हुआ बहुत अच्छा बात, फाड़ के आ जाना, नहीं एग्जाम हुआ आपके पास नॉलेज रहेंगे, वो नॉलेज आपसे कोई छीन नहीं सकता है, कोई कोरोना कोई ओमिक्रॉन आपसे छीन नहीं सकता। घर में रहे, सुरक्षित रहे, अच्छे से रहे, अपना पढ़ाई जारी रखे। Thank you so much all of you यहाँ तक वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Till then have a great day and please subscribe to the channel और दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें और अवेयरनेस फैलाएं। Thank you so much all of you. मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Till then.